नमस्ते दोस्तों, नाम वाली चारपाई की शुरुआत किस प्रकार की जाती है आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इसमें सबसे पहले हमें रस्सी चलाने के लिए इस प्रकार से ये रस्सी बांध देनी है, इस प्रकार से आप देखिए। फिर आगे इसको किस प्रकार से चलाना है मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, तो ये वीडियो पूरा देखें। तो हम इसकी शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तीन ऊपर लें, उसके बाद में तीन नीचे, फिर तीन ऊपर, फिर तीन नीचे, फिर तीन ऊपर। तो आप देखिए इस प्रकार से लिया है। अब आगे यहाँ पे तीन नीचे और सात ऊपर, फिर यहाँ पे पाँच नीचे, तीन ऊपर, तीन नीचे, तीन ऊपर, फिर यहाँ पे पाँच नीचे और चार ऊपर, फिर यहाँ पे एक नीचे, फिर तीन ऊपर और तीन नीचे। अब तीन ऊपर, तीन नीचे, तीन ऊपर, तीन नीचे और तीन ऊपर, फिर तीन नीचे, यहाँ पे तीन ऊपर, तीन नीचे और एक रस्सी को यहाँ पे उठा लेना इस प्रकार से। अब हमको ये गुंडी किस प्रकार से लगाई जाती है आप देख लीजिए कि इस दोनों गुंडी को किस प्रकार से मिलाया जाता है, आप इसमें देखिए। तो मैं आपको ये पूरा प्रोसेस बताता हूँ। आप इस प्रकार से यहाँ पे ये इस प्रकार से घुमाकर इसके अंदर इस प्रकार से डाल दीजिए। जो हमने ताने की जो रस्सी आई थी, जो ताने की गुंडी थी, उसके अंदर डालना है इस प्रकार से। अब हमें इसको इस प्रकार से ये सिंगड़ी को लगा के इस प्रकार से हम इसको खींच लेते हैं। अब आप देख लीजिए ये गुंडी इस प्रकार से हमने स्टार्ट कर ली है। तो आप इस प्रकार से ये चारपाई की बुनाई कर सकते हो। तो ये मैं नाम वाली चारपाई बनाने जा रहा हूँ, तो आप इसके सारे वीडियो ज़रूर देखें। तो आपको स्टेप बाय स्टेप हर पार्ट में मैं आपको बताऊंगा। तो इसको मैं पार्ट फर्स्ट मानता हूँ कि ये जो नाम वाली चारपाई की स्टार्ट करते हैं इसमें पार्ट फर्स्ट का वीडियो ये है, तो आप ये देख लीजिए। और आगे अलग अलग पार्ट में मैं आपको इसका पूरी जानकारी दूंगा। और इस साइड में गुंडी किस प्रकार लगाते हैं आप देखिए। यहाँ पे ये इसकी सहायता से जगह करनी है और उसके अंदर इस प्रकार से इस रस्सी को डाल देना है। तो आप देख लीजिए ये इस प्रकार से ये रस्सी डाल दी है। अब यहाँ से ऊपर से निकाल कर हमें इस गुंडी की स्टार्ट करना है। तो इस प्रकार से ये गुंडी यहाँ पे लगा ली है, देख लीजिए ये गुंडी लगा ली। अब हमें इसको आगे किस प्रकार से बनना है मैं आपको आगे बताऊंगा, तो आप ये वीडियो पूरा देखें। आप देखिए अब यहाँ पे इस एक रस्सी को दबाना है, फिर यहाँ आगे से तीन रस्सी उठानी है इस प्रकार से, ये उठा ली। अब यहाँ पे एक रस्सी आगे जोड़कर यहाँ पे तीन रस्सी दबानी है, फिर यहाँ पे ये तीन रस्सी उठानी है आगे से। आप देख लीजिए एक रस्सी आगे से लेनी है और ये तीन रस्सी इस प्रकार से यहाँ से उठा लेनी है। तो आप देख लीजिए ये। अब यहाँ पे फिर से हमने तीन रस्सी दबानी है इस प्रकार से और यहाँ पे तीन रस्सी उठानी है। तो आप देख लीजिए आपको इसका पूरी जानकारी दी जाएगी। यहाँ पे ये तीन रस्सी दबाकर अब छह रस्सी उठानी है, पहले सात उठाई थी, अब छह रस्सी उठानी है। और यहाँ पे जो हमने पांच रस्सी दबाई थी, अब यहाँ पे हमें चार दबाकर पांच रस्सी उठानी है। आप देख लीजिए इस प्रकार से।
और यहाँ पे फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबानी है और यहाँ से तीन रस्सी उठानी है। अब पिछली बार हमने पांच रस्सी दबाई थी, अब यहाँ पे चार रस्सी दबाकर चार रस्सी उठानी है। और यहाँ पे जो एक रस्सी दबाई थी वहाँ पे अब दो रस्सी दबानी है। तो आप देख लीजिए यहाँ पे बहुत लोगों की समस्या आती है, तो आप इसको ध्यान से देख लीजिए तो आपकी कोई समस्या नहीं आएगी। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबानी है और फिर तीन रस्सी उठानी है। तो इस प्रकार से तीन रस्सी नीचे तीन रस्सी ऊपर इस प्रकार से आगे चलाना है। तो आप अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको अगर ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब देखिए यहाँ पे ये हमने तीन रस्सी दबा ली है और आगे से तीन रस्सी उठा ली है। तो इस प्रकार से ये रस्सी चलानी है और लास्ट में तीन रस्सी दबाकर दो रस्सी उठा लेते हैं और यहाँ पे गुंडी लगा लेते हैं। तो आप देखिए ये गुंडी किस प्रकार से लगाते हैं, आपको ये पूरी जानकारी दी जाएगी। तो इस प्रकार से जो पिछली बार किया था उसी प्रकार से यहाँ पे लगानी है। अब देखिए पहले एक रेड थी और एक वाइट रस्सी की थी, अब यहाँ पे दोनों रेड रस्सी हो गई है और वाइट रस्सी छूट गई है पीछे। तो ये इस प्रकार से हमें गुंडी लगानी है। तो ये गुंडी लगाना बहुत ही आसान है, आप आसान तरीके से सीख सकते हो। और इस साइड भी देख लीजिए, अब यहाँ पे तो जो हमने उसके अंदर से निकाली तो एक ही रस्सी है, तो अब डबल गुंडी करनी है तो अब ये दो रस्सी हो जाएगी। तो आप यहाँ से डबल गुंडी स्टार्ट कर सकते हो, उससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप सोचो कि शुरुआत में डबल गुंडी कैसे करें, तो शुरुआत में नहीं होगी क्योंकि शुरुआत में तो एक ही रस्सी चली इस साइड में, तो हमें दूसरी रस्सी आते ही यहाँ पे डबल गुंडी स्टार्ट कर लेनी है। तो आप देख लीजिए यहाँ पे इस प्रकार से इसको पास में चिपका लेना है ताकि इसके बीच में जगह न रहे, इस प्रकार से। अब आगे किस प्रकार से बनना है वो भी आप देखिए। अभी हम जो ये रस्सी चलाने जा रहे हैं ये यहाँ से दो रस्सी दबाएंगे शुरुआत में, पहले एक दबाई थी, अब दो रस्सी दबा के आगे से तीन रस्सी उठानी है इस प्रकार से। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर फिर आगे से तीन रस्सी उठानी है इस प्रकार से। तो आप देखिए यहाँ पे तीन रस्सी दबानी है और फिर यहाँ पे तीन रस्सी उठानी है। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर हमें पांच रस्सी उठानी है। तो पहले सात थी, फिर छः हुई, अब पाँच हो गई है। और इस साइड में पहले पाँच थी, चार थी, अब तीन रस्सी को दबाना है यहाँ पे इस प्रकार से। तो आप देख लीजिए इस प्रकार से यह तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है। फिर यहाँ पे नई डिजाइन स्टार्ट करने के लिए हमें एक रस्सी दबानी है। आप देख लीजिए यहाँ पे नई डिजाइन स्टार्ट होगी, इसलिए हमने एक रस्सी दबाई है। तो यहाँ पे क्रॉस डिजाइन हम स्टार्ट करेंगे। आप देख लीजिए जो मैंने पहले बता चुका हूँ कि क्रॉस डिजाइन किस प्रकार से बनाई जाती है, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ जाके देख सकते हैं क्रॉस डिजाइन कैसी होती है। और यहाँ पे हमने ये क्रॉस डिजाइन स्टार्ट की है एक रस्सी दबाकर, फिर आगे तीन रस्सी नीचे तीन ऊपर इस प्रकार से चलाना है। तो आप ये देखकर आसान तरीके से सीख सकते हो इस प्रकार से। यहाँ पे फिर से हमने तीन रस्सी उठानी है, फिर तीन दबानी है। यहाँ पे देखिए पांच रस्सी उठाई, तीन रस्सी दबाई, अब तीन रस्सी उठाई, यहाँ पे पीछे से दबानी, क्योंकि इस इस लेयर को हमने अंदर की तरफ लाना है चारपाई के, तो हम पीछे की तरफ से रस्सी को एक लेके आगे दबाते हैं। तो इस प्रकार से देखिए, अब यहाँ पे हम गुंडी लगा देते हैं, आप देख लीजिए। तो ये गुंडी लगाना बहुत आसान है, अब आप सीख गए होंगे कि गुंडी किस प्रकार से लगाई जाती है, सिंगल गुंडी किस प्रकार से लगाई जाती है और डबल गुंडी किस प्रकार से लगाई जाती है। अगर जो जितना हो सके, अगर आपके पास रस्सी ज़्यादा है तो आप डबल गुंडी लगाएं, क्योंकि डबल गुंडी दिखने में अच्छी दिखती है। तो आप हमेशा डबल गुंडी की चारपाई ही बनाएं। अब यहाँ पे देखिए, हम इस साइड में भी ये गुंडी लगा देते हैं इस प्रकार से। तो आप गुंडी लगाना भी सीख जाइए। अब यहाँ पे देखिए डबल गुंडी किस प्रकार की जाती है, तो आप देख लीजिए। अब जो पहले सिंगल लग रही थी आपको, तो यहाँ से अब हमने डबल स्टार्ट कर लिया है। तो ये अब इसके दोनों रस्सियों के अंदर डालनी है। जो दो रस्सी पहले आ चुकी है यहाँ पे गुंडी थी, उस दोनों के अंदर से लेनी है इस प्रकार से। तो आप देखिए इसकी सहायता से ले लीजिए। अब देखिए, आप ध्यानपूर्वक देखिए, आपको दिखाई देगा कि दो रस्सी के अंदर से ये हमने रस्सी निकाली है। अब ये बीच में जो आंटी है उसको निकाल दीजिए और यहाँ पे ये दो रस्सी ऊपर उठा लीजिए यहाँ से इस प्रकार से। आप देखिए ये पास में जो ऊपर की दो रस्सी है इसको इस प्रकार से उठाना है। ये देखिए इस इंस्ट्रूमेंट के ऊपर दो रस्सी आ चुकी है। अब हमें यहाँ पे एक रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है, फिर यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन दबानी है इस प्रकार से। तो आप देख लीजिए ये किस प्रकार से बनाते हैं हम। यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर हमें चार रस्सी उठानी है और आगे हमें एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है। यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है और आगे इस प्रकार से हमें तीन रस्सी दबानी है और यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर एक रस्सी दबानी है। फिर यहाँ पे ये चार रस्सी उठाकर यहाँ पे पांच रस्सी दबानी है। अब यहाँ पे देखिए ये तीन रस्सी उठाकर यहाँ पे तीन रस्सी दबानी है। यहाँ से तीन रस्सी उठा के अब जो ये सर्कल अंदर की तरफ आ रही है उसको बंद करने के लिए एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठा लेते हैं। तो हमने देखिए ये एक रस्सी दबाई, यहाँ पे इसको पूरा किया है। आगे इस प्रकार से हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबा देंगे। तो आप इस प्रकार से आसान तरीके से बना सकते हो। यहाँ पे हम गुंडी लगा लेंगे। तो अगर आपको ये मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं, इसका नेक्स्ट पार्ट यानी सेकेंड पार्ट अपलोड करूं, तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आप उसको देखकर चारपाई में अंदर नाम लिख सकते हो। तो इस वीडियो के अंदर आप देखिए आगे मैं जो पार्ट बताऊंगा उसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों में नाम लिखकर बताऊंगा कि ये किस प्रकार से लिखा जाता है और इसके अंदर कितनी रस्सियाँ चलाई जाती है। तो पूरी जानकारी आपको मेरे चैनल पर मिलेगी। तो इसलिए आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर ले, ताकि आपको जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाए। अब ये देखिए यहाँ पे ये गुंडी लगा ली है और इसको पास में चिपका कर हम आगे किस प्रकार से बनाएंगे आपको इसमें अंदर बताऊंगा मैं। तो ये देखिए हमने पास चिपका लिया है। अब यहाँ पे ये देखिए तीन रस्सी उठानी है, यहाँ पे ये तीन रस्सी उठाने के बाद में यहाँ तीन रस्सी दबानी है, फिर यहाँ पे तीन रस्सी उठानी है और यहाँ पे तीन रस्सी दबानी है। अब यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर हमें इसको इसको पूरा करना है। ये जो मैंने हाथ रखा है इस रस्सी को पूरा करना है। तो हम यहाँ पे आप देखिए एक रस्सी यहाँ पे दबाएंगे इस प्रकार से। देखिए यहाँ पे ये एक रस्सी दबाई है ताकि यहाँ पे इसको पूरा कर सके। आगे से तीन रस्सी उठाकर यहाँ पे पांच रस्सी दबाएंगे। अब देखिए तो यहाँ पे पांच रस्सी दबा दी है। आगे से तीन रस्सी उठाकर यहाँ पे ये तीन रस्सी उठानी है और यहाँ पे ये छह रस्सी दबाकर आगे से हमने सात रस्सी उठा ली है। यहाँ पे देखिए सात रस्सी उठा ली है। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर ये तीन रस्सी उठाई है, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर ये पांच रस्सी उठा ली है, फिर आगे यहाँ पे दो रस्सी दबा ली है। तो आप इस प्रकार से देखिए अब यहाँ पे ये तीन रस्सी उठाई और यहाँ पे तीन रस्सी दबाई। अब इस प्रकार से ये हम श्रृंखला आगे चलाएंगे और आगे यहाँ पे गुंडी लगाकर आपको दिखा देंगे। तो आप इस प्रकार से आप नाम वाली चारपाई बना सकते हो। तो ये मेरा फर्स्ट वीडियो है नाम वाली चारपाई का, जिसमें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक रस्सी के बारे में बनाकर बता रहा हूँ। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। आगे इम्प्रूवमेंट होने के कारण मैं इससे भी अच्छी तरीके से और एक एक रस्सी के बारे में नाम किस प्रकार से लिखा जाता है सभी अक्षर को लिखकर बताऊंगा। तो आप मेरे चैनल पर जुड़े रहे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठा लिए, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठा लिए। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है इस प्रकार से। और यहाँ पे अब हमने सात रस्सी दबा ली है और आगे से ये सात रस्सी उठाकर यहाँ पे पांच रस्सी दबाएंगे इस प्रकार से। यहाँ पे ये पांच रस्सी दबा लिए। अब यहाँ पे ये तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाई, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठा लिए। यहाँ पे ये तीन रस्सी दबाकर तीन उठा लिए और आगे ये तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई और यहाँ पे अब एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, क्योंकि ये एक रस्सी इसलिए दबाई क्योंकि ये भी ये श्रृंखला यहाँ पे पूरी करनी है। तो आप देख लीजिए इस प्रकार से ये डिज़ाइन हम बनाएंगे। तो आप देखिए इस साइड में ये डिज़ाइन बन रही है और उस साइड में हम नाम स्टार्ट करने की तैयारी कर रहे हैं। तो आप देखिए आगे ये नाम किस प्रकार से स्टार्ट होगा। तो आप ये वीडियो पूरा देखें और इसको स्किप किए बिना पूरा देखें ताकि आपको समझ में आए कि चारपाई में नाम किस प्रकार से स्टार्ट होता है। अब यहाँ पे देखिए दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई। अब आप देखिए यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाई, यहाँ पे ये पांच रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाई, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाई, छः रस्सी उठाई सॉरी, और छः रस्सी उठाने के बाद में यहाँ पे चार रस्सी दबाई। अब ये चार रस्सी दबाकर हमने पांच रस्सी उठा ली है इस प्रकार से। अब आगे देखिए यहाँ पे इस प्रकार से ये एक रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठा ली है। फिर यहाँ पे चार रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर आगे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है इस प्रकार से। ये पांच रस्सी उठा लेंगे और आगे तीन दबाकर तीन उठा लेंगे। इस प्रकार से ये श्रृंखला पूरी करेंगे। तो आप देखते रहिए इस चारपाई में नाम किस प्रकार से बनाएंगे हम। तो आप ये मेरा वीडियो देख लीजिए और आगे वाले पार्ट में मैं नाम किस प्रकार से स्टार्ट किया जाता है उसका वीडियो अपलोड करूंगा, तो वो देखना ना भूले। उस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी कि हिंदी में नाम किस प्रकार से स्टार्ट किया जाता है। तो उस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, थोड़ा सा टाइम निकाल कर देखें, लेकिन जो नेक्स्ट वीडियो मैं अपलोड कर दूँगा उसको ज़रूर देखें, क्योंकि उसके अंदर ही मैं नाम के बारे में बताऊँगा। ये डिजाइन मैं यहीं पूरी करूँगा, आप थोड़ा देख लीजिए, एक लेयर और चला के बता देता हूँ आपको। तो आप देखिए यहाँ पे ये गुंडी लगाकर हम इसको पास में चिपका देते हैं और इसको पास में चिपकाने के बाद में आगे किस प्रकार से बनाते हैं आप देखिए। अब ये देखिए इस प्रकार से हमने बनाई है। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन उठानी है इस प्रकार से। अब यहाँ पे हम वापस तीन रस्सी दबाकर तीन उठाएंगे, फिर यहाँ पे एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर यहाँ पे जो ये तीन रस्सी उठा रहे हैं, हम नाम की शुरुआत यहाँ से करेंगे। तो आप देखते रहिए यहाँ पे नाम की शुरुआत किस प्रकार से की जाती है। अब यहाँ पे देखिए पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाई है, फिर यहाँ पे देखिए ये इस प्रकार से ये डिजाइन बनाई है। आप देखते रहिए ये किस प्रकार से बनाते हैं। तो इस प्रकार से ये देखिए यहाँ पे ये तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाई है और यहाँ पे पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाई है। तो आप इस प्रकार से देखिए ये डिजाइन यहाँ तक हम पूरी कर रहे हैं और आगे का जो वीडियो है वो हम नेक्स्ट पार्ट में अपलोड करेंगे। तो उसमें हम बताएंगे कि नाम की शुरुआत किस प्रकार से की जाती है और हिंदी में नाम किस प्रकार से लिखा जाता है और उसकी शुरुआत कैसे होती है और उसके अंदर कितनी रस्सी आती है, पूरी जानकारी मैं अगले पार्ट में दूंगा। तो आप अगला पार्ट देखना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर ले, ताकि जब भी मैं इसका अगला पार्ट अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप उसको देखकर हिंदी में और इंग्लिश में नाम लिखना सीख सकें या फिर उसका किस प्रकार से लिखा है उसके बारे में जान सकें। तो आप देखिए यहाँ पे ये, ये डिज़ाइन यहाँ पे पूरी हो गई है। अब हम इस रस्सी को यहीं समाप्त कर देते हैं। आगे की जानकारी आपको नेक्स्ट पार्ट में दी जाएगी। तो यहाँ पे ये मैं गुंडी लगा लेता हूँ। यहाँ पे ये गुंडी लगा ली है।
अब इसको इसको पीछे खींच के यहाँ पे ये लगा देते हैं और इसको यहाँ पे अभी यहाँ ही रोक देते हैं। तो आप देखिए, मैं आपको ये पूरा वीडियो बना के बता देता हूँ और आगे पूरा फ़ोटो दिखाता हूँ। आप देखिए इस प्रकार से यहाँ पे इसको इसके पास में चिपका देते हैं, फिर आपको यहाँ पे इसकी जानकारी दे देता हूँ, आप देख लीजिए। तो दोस्तों ये देखिए, यहाँ पे हम नाम बनाएंगे। ये जो मैंने अभी जहाँ हाथ रखा है यहाँ पे देखिए, ये यहाँ पे हम नाम को स्टार्ट करेंगे। हिंदी में नाम इस प्रकार से आएगा, यहाँ इस डिजाइन से आएगा। तो आप देखिए।